दोस्तो मेरी जो पहली फेबरिट लिप्स्टिक है वो है लैकमे की 925 का वेटलेस मूश यह है दो शेद्स है मेरे पास मैं नेम पढ़ती हूँ एक है रोस डच और दूसरी है फुष्चिया स्यूड तो मैं इसकी कलर्स आपको दिखाती हूँ पहले तो यह है जो रोस डच है उसकी कलर मैं इसाथ लगा के दिखाती हूँ इसकी शेड इस तरह से दिखती है और दूसरी शेड मैं दिखाती हूँ I love pink shades तो यह मेरी pink shade है यह इस तरह से दिखता है यह है ठीक है ना इस lipstick के जो खाजियत है यह इस wetless mousse की जो सबसे बड़ी बात है कि यह आप जब लगाते हो तो एक creamy सा होता है आपके होटो पर उसके बात यह विदन 30 सेगंस सुख जाता है और एक matte finish देती है और बहुत ही सुधी पतपट लीप्स बिल्कुल dry नहीं फिल होता है लीप्स बिल्कुल भी dry फिल नहीं होती है और बहुत soft सा एक फिल होती है एक अलग सा फिल होती है एक तब soft जैसे cream होता है जैसे cream होता है smooth soft उसी तरह से है यह लिप्स्टिक इसकी एक negative side है वह यह है कि यह लिप्स्टिक कलर स्टे नहीं है आपको पीच पीच में touch up करना है अगर आप खाना खाते हैं पानी पीते हैं तो यह उठने का chances है तो I'm a big fan of चलिए मैं दूसरे shade को आपको दिखाती हूँ the next shade is Colorbar की lipstick है यह है hearts and tuts number है इसकी 80 और यह है red shade पे इस तरह की color आती है इसकी और बहुत this is also a matte color और इसकी भी price 200-250 के बीच में है मैं सारी products की details description box में दे दूँगी यह इस तरह से दिखता है और यह matte finish है but color stay नहीं है आपको पीच-पीच में touch up करना पड़ता है इसका but this is one of the affordable yet good quality lipstick दूसरी एक और shade है वह भी color bar का ही है यह है sultry pink as I told you कि मुझे pink की बहुत shock है इसका shade है इस तरह से इसका shade आता है तो यह भी काफी अच्छा है यह you know this one is not a matte finish यह glossy finish देती है और इसका color बहुत खुबसूरत है so दोस्तो मेरी जो next shade है वो है thrilling pink 61 यह भी color bar का ही है और इसकी color है pink, light pink, baby pink लगा के आपको दिखाती हूं यह इस तरह से दिखती है और यह भी matte finish नहीं है यह glossy में है और यह भी सारे जो मेरी color bar के जितने भी colors दिखाती हूं सब आपको within 300 में मिल जाएगा online और काफी अच्छे है तीसरी जो shade है वो pink में है feeling hot यह भी pink है यह भी मैं थोरी से दिखाती हूं this one this one is a pink pink matte finish lipstick यह pink matte finish lipstick है और यह भी इसका 93 है इसका shade code आप देख सकते हूं और मेरी जो 7th most favorite lipstick है वो 925 का and it's a primer plus matte lipstick है यह pink है but you know this is the lipstick that I have used for this video यह pink है but it has got a reddish tinge बहुत ही ओंदा color है इसका मैं यहां लगाती हूं यह इस तरह से दिखता है और यह matte finish देता है इन सारे lipsticks की अग तक मैंने जितने भी lipsticks आप लोग के साथ share की है इन सारे lipsticks का सर्फ एक ही problem है कि यह कोई भी lipstick color stay नहीं है long stay नहीं करता है और आप खाना खाते हैं पाने पीते हैं या कुछ भी पीते हैं कुछ भी काते हैं तो यह आपको एक बार touch up करना जरूरी हो जाता है एक बार touch up देना जरूरी होता है उसके बाद अभी मैं share कर रहे हूं मेरी सबसे ज्यादा favorite जो lipstick है उसकी वो है Saucy Sangria 730 है इसका code अभी यह available है यह नहीं market में मुझे नहीं पाता इसका price आपको मैंने तेन साल पहले जब करीगा था तभी इसका price 715 की करीब था अभी I think it is around 1000 की आसपास होगी इसकी price but this one I must say कि यह आप लगाओ जब तक आप soap अगरा डाल के अपने होट को घिसके जह साफ नहीं करते हो आप जो cosmetics remover है वह सब use नहीं करते हो तब तक यह आपके होटो को नहीं छोड़ेगा और इसका इस तरह से यह red है यह red है but this is a darker shades of red and this one is best very very good lipstick है बहुत अच्छा है बहुत soft एक आपका lip में fill होता है this is vitamin enriched भी है और this one is worth paying the money this lipstick this L'Oreal so I have shown you my eight most favorite lipstick shades अगर आपका अच्छे लगी है तो इस वीडियो का एक लाइक कीजिएगा और सारे लीपस्टिक्स मैंने यहा हो किये है इन सारे लीपस्टिक्स का मैं यह बिल्कुल बिडियो नहीं है और यह सारे मेरी फेबरिट कलर्स है जो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई